दूसरे जो मॉडर्न लड़के लड़कियां हैं जो आजकल ज्योतिष सीख रहे हैं, ये पूरा का पूरा एक एकेडमिक है, इसके कोर्स होते हैं, इसके डिप्लोमा मिलते हैं, यूनिवर्सिटियों से मिलते हैं। ये माहौल क्रिएट कर रहे हैं, इन्होंने करा तो कुछ है नहीं। नया संसद होगा, नया संविधान होगा और ये उसमें शपथ लेकर के नया अपना हिंदू राष्ट्र और हिंदू राष्ट्र की जो वर्ण व्यवस्था है, मनुवादी व्यवस्था, उसको लागू करने की इनकी साजिश। बस अभी ये छः महीने का समय बचा है, इस छः महीने में ये सारा बेच-बूच करके सारा ख़त्म कर देना चाहते हैं। उसने ये लिखा था कि देश की जनता को इतना निचोड़ दो, इतना कमज़ोर कर दो कि वो तुम्हारे सामने सर ना उठा पाए। एक तरफ पहलवान जिनको कि गोल्ड मेडल ला रहे हैं, वो महिलाएं बैठ के कह रही हैं कि तुम्हारे वो जो सांसद हैं, मंत्री हैं, प्रशासनिक लोग हैं, उनका यौन शोषण कर रहे हैं।
लगातार टीवी मीडिया पर बागेश्वर धाम बाबा के गुणगान गाए जा रहे हैं। लगातार एबीपी न्यूज़ की रूबिका लियाकत बराबर उनकी जो ढोंग ढपाल है उसके लिए बता रही हैं कि बाबा धीरेन्द्र शास्त्री जो दिखा रहे हैं वो पाखंड नहीं है। तो अभी उसी पर चर्चा करेंगे और भी दो चार मुद्दे हैं उस पर चर्चा करेंगे। तो हमारे साथ है अशोक अज्ञानी जी। अज्ञानी जी, जिस तरीके से लगातार टीवी मीडिया बागेश्वर धाम बाबा के जो परचम लहरा रहा है, लगातार दिखा रहा है, कुछ टीवी मीडिया उसको पाखंड बता रहे हैं। उत्तराखंड के जो शंकराचार्य हैं बोल रहे हैं कि भाई अगर वो उनका सच्चाई है तो जोशीमठ हिल रहा है, ये पहले से क्यों नहीं बताया उन्होंने?
नहीं, देखिए, पूरी तरह से ये जो भी पूरा एक ये सरकार और मीडिया का मिल करके एक ये प्रपंच चल रहा है, प्रचार चल रहा है। ये बागेश्वर धाम के जो वीरेंद्र ये हैं, धीरेन्द्र स्वामी जी जो भी हैं, और ये अब घूम करके आज आ गए। इन्होंने आज कह दिया कि भाई मेरा साथ दो, मैं हिंदू राष्ट्र बनाऊंगा। अपनी उसी बात पर भारत के संविधान को तोड़ने के और भारत के विरुद्ध इन इस, इसने नया नया देश बनाने का विद्रोह आज ऐलान कर दिया, जो उनके एजेंडे में है और जिसके लिए वो वो सुरेश चौहान सुदर्शन टीवी का, जिसने पिछले साल यहीं पर गोविंदपुरी में संविधान के विरुद्ध शपथ दिलवाई थी और हिंदू राष्ट्र बनाने की कसम खाई थी। तो ये तमाम ये उस प्रचार का, ये उसी का सिलसिले कंटिन्यूटी में है। अब इसको हीरो बना करके पेश कर रहे हैं, जबकि वहीं टीवी मीडिया पर वहाँ पर दूसरे जो मॉडर्न लड़के लड़कियां हैं जो आजकल ज्योतिष सीख रहे हैं, ये पूरा का पूरा एक एकेडमिक है, इसके कोर्स होते हैं, इसके डिप्लोमा मिलते हैं, यूनिवर्सिटियों से मिलते हैं, इसको दिमाग को पढ़ने वाली बात वाइब्रेशन से और या फेस रीडिंग है, ये तमाम ये कोर्सेज हैं। ये ये कोई अंधविश्वास नहीं है और ये कला है कि आप सामने वाले को वो लड़की बत करके बता रही है। वहाँ पर एक लड़की सुहाना नाम की, सुहानी शाह, वो बता रही है वहाँ पर कि, और खुद उनको करके बता रही है कि भाई आप अपने दिमाग में सोचो, और वो उस अपने उससे आइडिया लगा करके और बता रही है, नाम भी बता रही है, सब बता रही है। और उन्होंने वो उससे वो प्रोफेशनल हैं, उससे वो पैसे भी कमाते हैं, मगर वो उन्होंने अंधविश्वास नहीं उसमें जोड़ा। उन्होंने ये नहीं कहा कि हनुमान जी मुझे बताते हैं, हनुमान जी भूत प्रेतों को मारने की दवा बताते हैं या आईडी उसका नाम बता रहे हैं, जो सामने बैठा उसके बारे में बता रहे हैं।
हाँ।
तो ये पूरी तरह से अंधविश्वास को, संविधान के विरुद्ध अंधविश्वास को बढ़ावा देने वाली बात ये आज के दौर में, और देश के लोगों को छल कपट से धोखा दे करके उनको लूटने वाली बात। और तीसरा अपना जो हिडन एजेंडा है इनका, भारत के संविधान को ख़त्म करके भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने का जो इनका वो एजेंडा है, हिडन एजेंडा, उसको ही धीरे धीरे इन इन इनके जैसे लोगों को, जैसे वो सुरेश चौहान है और ये अब ये बाबा आ गया, और बीच में भी वो एक दो बाबा थे जिन्होंने हरिद्वार में और अम्बाला में शपथ दिलवाई थी, उनका मैं नाम भूल गया। ये तमाम ये लोग इस तरह से इनके लोग हैं जो संविधान को ख़त्म करके भारत के स्टेटस को ख़त्म करना चाहते हैं 2024 में। ये माहौल क्रिएट कर रहे हैं, इन्होंने करा तो कुछ है नहीं। अब ये इस यही जो धर्म पाखंड, ये आ, मंदिर मस्जिद, इन्हीं के नाम पर ये करके ये माहौल बना करके और ये वोट लेना चाहते हैं 2024 में, और फिर तीसरी बार सत्ता में आकर के फिर हिंदू राष्ट्र बनाएंगे नए संविधान से, जो इन्होंने छुपा के बनाया हुआ है, और नई संसद बना रहे हैं, उसमें इनकी साजिश है शपथ लेने की। नया संसद होगा, नया संविधान होगा, और ये उसमें शपथ लेकर के नया अपना हिंदू राष्ट्र और हिंदू राष्ट्र की जो वर्ण व्यवस्था है, मनुवादी व्यवस्था, उसको लागू करने की इनकी साजिश, ये ये इनका एजेंडा है।
अच्छा।
और इसको एजेंडे का ये जो अभी चल रहा है, पहले रामचरितमानस चला, अब ये चल रहा है, ये ये अपना बागेश्वर धाम वाला, इसको मीडिया दिखा रहा है। मीडिया को क्या लेना देना इन बाबा साहबाओं से, उनको दिखा रहा है, इसका मतलब
क्यों नहीं लेना देना है? लगातार चित्रा त्रिपाठी जो है बाबा की तारीफ कर रही है, लिख रही है उस पर, रूबी का लियाकत जो है वो मान रही है बाबा को।
सरकार पीछे है ना। और जो जो इनके पूंजीपति हैं, जिनको इन्होंने मालदार किया, उनका नंबर वन मालदार किया, जिन्होंने टीवी खरीद लिए हैं, तो उनकी तरफ से डायरेक्शन है, उनको चलाना है। अंदर खाते ये देश को बेच रहे हैं, ये जहाज बेच रहे हैं, ये तमाम रेल बेच रहे हैं, सब कुछ बेच रहे हैं, और प्राइवेट मोनेटाइजेशन के नाम पे नया शब्द लिया है पाइपलाइन से, और वो वो अपने जितने भी हमारे जो भारत सरकार के जो उद्यम हैं, जो जो अपने इंडस्ट्रीज़ हैं, जो हमारे खनिज पदार्थ हैं, जो भारत सरकार की संपदा है, सब उसको बेच रहे हैं लालाओं को। और अंदर खाते हम लगे रहे इन बाबाओं के चक्कर में, वो अंदर खाते देश को बेच बाच के बराबर कर दें, क्योंकि इनके पास बस अभी ये छः महीने का समय बचा है। इस छः महीने में ये सारा बेच बूच करके सारा ख़त्म कर देना चाहते हैं, क्योंकि इनका जो जो फाउंडर है आरएसएस के, जो जो फाउंडर उसने ये कहा था कि गोलवलकर ने उसकी किताब लिखी हुई है, उसने ये लिखा था कि देश की जनता को इतना निचोड़ दो, इतना कमज़ोर कर दो कि वो तुम्हारे सामने सर ना उठा पाए और दो चार बड़े अपने खास पूंजीपतियों को, लालाओं को मालदार कर दो, सारी धन संपत्ति का मालिक उसको बना दो जो आपका वफादार हो और आपका सदियों सदियों तक शासन चले। तो लिखित है गोलवलकर का। तो उसी उसी विचारधारा पे, उसी एजेंडे को आगे बढ़ाते हुए ये नौकरियाँ ख़त्म कर रहे हैं, ये महंगाई बढ़ा रहे हैं दिन रात। आपको पता भी रेपो रेट बढ़ा है, उसका रिजर्व बैंक ने बढ़ाया।
हम्म हम्म
जो चौदह हजार रुपये जिस फ्लैट की किस्त जा रही थी वो अब सत्रह हजार अट्ठारह हजार हो गए। लोग रो रहे हैं खून के आंसू। एकदम से इतना ब्याज उसके ऊपर बढ़ गया, जो जो पुरानी किस्तें चल रही थी उनके ऊपर भी इतने पैसे बढ़ गए। कहाँ से लाएंगे लोग? उधर रोजगार ख़त्म है, उधर महंगाई चरम पे बढ़ रही है, और उधर लोग के पास जो तनख्वाहें नहीं बढ़ रही हैं, तो जो पुरानी तनख्वाह में, पुराने वेतन में वो किस तरीके से सर्वाइव करेंगे, कैसे उनके घर बचेंगे, कैसे क्या बचेगा। तो ये पुराना इनका पूरा एजेंडा है कि देश की जनता को इन्होंने आर्थिक रूप से और हर तरह से इन्होंने कमज़ोर करके उनके अधिकार छीन के कानूनी अधिकार ख़त्म कर देने। आपको पता है चार लेबर कोड इन्होंने बना के रखे हैं मजदूरों के खिलाफ, वो अंदर खाते इंप्लीमेंट कर दिए हैं। उसमें सोलह घंटे काम करना, चौदह घंटे मिनिमम बारह घंटे काम करने हैं। उसमें आप हड़ताल नहीं कर सकते, उसमें अपना अधिकार नहीं मांग सकते। उसमें जैसे पहले लेबर कोर्ट में कोई मालिक निकाल दे, वो नौकरी के लिए अप्लाई कर देते थे, वहाँ केस लगा देते थे, अब वो नहीं कर सकते। वहाँ जाएंगे तो इनको हायर एंड फायर, पैसे लो अपना भैया और जाओ यहाँ से।
आप आप लेबर लेबर्स की बात कर रहे हैं, बात यहाँ पर है विश्व गुरु की, और विश्व गुरु बनेगा धर्म बाबाओं से।
देखिए, ये तो बहुत हास्यास्पद है, ये जिस तरह का धर्म गुरु ये बनाना, अभी बीबीसी ने वो लगा दिया ना मोदी जी का एक वो वीडियो इन्होंने जो भी गायब किया, लेकिन डॉक्यूमेंट्री बनी है कि उसमें जो उनका हाथ था गुजरात दंगे में जो इनका हाथ था।
हम्म। डॉक्यूमेंट्री बनी है बीबी गुजरात दंगा।
अभी अभी किस तरह क्या क्या छुपाओगे आप, कैसे विश्व गुरु बनोगे? एक तरफ पहलवान जिनको की गोल्ड मेडल ला रहे हैं, वो महिलाएं बैठ के कह रही हैं कि तुम्हारे वो जो सांसद हैं, मंत्री हैं, प्रशासनिक लोग हैं, उनका यौन शोषण कर रहे हैं। इसी तरह करोगे कि महिला ढोल गवार शूद्र पशु नारी, जो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से पहले तुम्हारा मनुस्मृति में जो नारा था कि इनको ये ताड़ना के अधिकारी हैं, और बाबा साहब ने छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को आकर के उन्होंने संविधान दिया, उसमें लिखा ढोल गवार शूद्र पशु नारी सब है मानवीय और संविधानिक अधिकारों के अधिकारी। तो तुम उसको हिडन एजेंडे से फिर दोबारा से उस मनुवाद को लागू कर रहे हो कि महिला तुम्हारी वस्तु है, तुम इस्तेमाल कर सकते हो, तुम उनका शोषण कर सकते हो।
रामचरितमानस उनके ग्रंथ में लिखा गया है भाई।
हाँ, वो तो लिखा है ना बाबर, वो तो वो तो अकबर के टाइम पे लिखा है ना, लेकिन रामचरितमानस में महिलाओं को पैर की जूती बनाया, ढोलगवार शूद्र पशु नारियों को ताड़न का अधिकारी बताया, जो अछूत थे उस समय उनको पढ़ने लिखने के प्र, हाँ, पढ़ने लिखने पे प्रतिबंध था, सब था।
जो शिक्षा प्राप्त करेगा वो जहर उगलेगा।
लेकिन जो उसके अकबर के दादा ने, जो परदादा ने, बाबर ने आकर के जो इनका राम मंदिर तोड़ करके इन्होंने उसने बाबरी मस्जिद बनाया था। सौ साल बाद भी अकबर के टाइम पे उन्होंने लिखा नहीं रामचरितमानस में उन मुगलों के खिलाफ, उसमें लिखा नहीं कि ये जो बाबर है जो अभी मुस्लिम आए हुए हैं इन्होंने हमारे जनेऊ काटे, हमारे मंदिर तोड़े, हमें उसमें लगाया, उसमें उन्होंने नहीं लिखा। किसके खिलाफ लिखा? अछूतों के खिलाफ, जिनको आज कट्टर हिंदू बना रहे हैं। कह रहे हैं जी तुम तो हिंदू हो, और हमारे वो बेचारे उनको पता नहीं है इतिहास, और उन्हीं उन्हीं अपने उन दुश्मनों के पीछे वैचारिक दुश्मन जो बना रहे हैं।
तो वो लोग अपने आप को हिंदू समझ भी तो रहे हैं, हिंदू समझने में गर्व कर रहे हैं।
नहीं नहीं, हम लोग समझने में गर्व कर रहे हैं क्योंकि हमें बता दिया कि भाई तुम्हें मुगलों ने बनाया, मुगलों ने बनाया, लेकिन इनके लोगों ने मुगलों के टाइम पे ये नहीं लिखा कि बाबर ने हमारी मस्जिद तोड़ी, उस समय नहीं लिखा, लेकिन ये इन्होंने अछूतों के खिलाफ लिखा और अब आके बता रहे हैं कि तुम्हें तो मुगलों ने मारा क्योंकि हमारे लोगों को पढ़ने का अधिकार नहीं था, और जो थोड़ी बहुत पढ़ाई लिखाई थी पाँच दस बीस साल हम पढ़े तो इन्होंने दोबारा से प्राइवेट करके हमारी शिक्षा छीन ली, और और अब तो इन्होंने बोर्ड भी ख़त्म कर दिए। थोड़ा बहुत पढ़ते भी थे क्योंकि हिस्ट्री का पेपर है तो हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी, वो रटनी पड़ेगी, तो दिमाग में आता था, पढ़ता था आदमी, विज्ञान पढ़ना पड़ेगा, गणित पढ़ना पड़ेगा, तो हम तो दिमाग से वैसे ही पैदल हो जाएंगे क्योंकि हमें तो पास ये वैसे ही कर देंगे। तो इसीलिए इन्होंने पूरी साजिश करके हमारी शिक्षा को फिर दोबारा से छीन लिया, जिससे कि हम इनके पाखंड में, परपंच में, झूठ में आ जाएं और हम अपने आप ना पढ़ें।
लेकिन रामचरितमानस को तो भैया भारत का ग्रंथ बताया जा रहा है, और जो है रूबिका लियाकत की तो मैंने अभी बात की थी, वो बाबा के समर्थन में है, और जो चित्रा त्रिपाठी है वो तो दोहे पंक्ति और खंड भी बता रही है।
हाँ देखिए, इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आज उनको सब कुछ मिल गया ना, इस भारत के संविधान से इन महिलाओं को पूरा अधिकार मिल गया, आज नौकरियों पे, आज फो, फोर्स में, आज जहाज उड़ा रही हैं, आज पूरी आ, वो प्रधानमंत्री, पहली प्रधानमंत्री इस देश में श्रीमती इंदिरा गांधी जी बनी, जो विधवा भी थी और महिला भी थी, और और इनके इनके जो मनुस्मृति में, और देखिए इनके,
अब तो स्कूल स्कूलों में भी पढ़ाया जाएगा। शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि भैया अब स्कूलों में रामचरितमानस, महाभारत और ये सब रामायण पढ़ाई जाएगी।
हाँ तो पढ़ाई जाएगी जब हमारे लोग, एस सी एस टी के लोग, जो विद्वान लोग, वो जब इन लालाओं को, बनियों के, इनकी पार्टियों में रह करके इनको वोट डलवाएंगे, इनको जितवाएंगे, इनको सत्ता देंगे, तो भैया वो तो पढ़वाएंगे ही। हमारे देखिए सबसे दुख की बात यह है, एस सी एस टी के जो विद्वान लोग हैं वो लोग वो लाला बनियाओं की पार्टियों में जा करके, उन्हीं पार्टियों में जाके उनके वहाँ मेंबर बन रहे हैं और लोगों को कह रहे हैं कि वोट डालो। दिल्ली में चौदह परसेंट वोट था 2020 तक भी बहुजन समाज पार्टी का, वो बढ़ करके हम खुद अपनी सत्ता हासिल कर सकते थे, लेकिन इन्होंने क्या किया, हमारे लोगों ने, वो हमारे लोग उन्हीं लाला के पीछे जा करके उसी को शक्ति दे रहे हैं और उसके पीछे हाथ बांध के खड़े पढ़े लिखे विद्वान लोग जो अपने आप को अंबेडकर साहब के और मान्यवर कांशी राम जी के बड़े बड़े विद्वान मानते हैं, उनसे भी बड़ा अपने आप को मानते हैं, वो वहाँ खड़े और हमें कह रहे हैं सामाजिक सामाजिक करो, और दिल्ली जो हम जीत सकते हैं वो मनुवादियों के पीछे हाथ बांध के खड़े हैं। तो ये ये कहीं ना कहीं क्योंकि हम उनको सत्ता दे रहे हैं तो वो अपने स्कूलों में रामचरितमानस पढ़ाएं, अंधविश्वास पढ़ाएं, भगवानों को कुछ भी पढ़ाएं, तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि सत्ता उनके पास है। और सत्ता से ही बाबा साहब ने कहा था राजनीति सत्ता की चाबी है, और सत्ता से जब आप आ जाओगे तो आप अपने दुख तकलीफ जो मन में आए कर सकते हो, अपने समाज और देश दुनिया का भला कर सकते हो, ईमानदारी से इसको लागू करना संविधान को। लेकिन ये हमारे लोक सत्ता की चाबी उनको दे रहे हैं जो हमारे वैचारिक रूप से शत्रु हैं, जो हमें अपने सामने देखना नहीं चाहते, जो हमें अच्छे कपड़े पहनते हुए देखना नहीं चाहते। अगर हमारा बच्चा उनके मटके से पानी पी ले तो उसको पीट पीट के मार देते हैं। हमारा आदमी अगर घोड़ी पे बैठ जाए शादी पे तो उसको उसको पथराव करते हैं, उसको पीटते हैं, मारते हैं। अगर हमारा आदमी मूछे रख ले तो उसकी मूछे काट देते हैं, उसको अपमानित करते हैं, उसको चाकुओं से गोद दे देते हैं। तो इसीलिए देखिए हम उन्हीं को सत्ता दे रहे हैं। जब सत्ता उनके पास है तो उनके पास पुलिस भी है, फौज भी है, प्रशासन भी है, अर्धसैनिक बल भी है, धन भी है, शक्ति भी है, वो कुछ भी करें, सत्ता से कुछ भी करें।
2014 के बाद सनातनी जाग चुका है, लेकिन दलित पिछड़ा अभी तक नहीं जागा है, तो उसको हिंदू बनने में ही खुशी मिल रही है, तो आप क्यों इतना?
नहीं नहीं, देखिए मेरी जिम्मेदारी है, भले ही मैं अकेला रह जाऊं, जैसे बाबा साहब ने भी अकेले लड़ाई लड़ी और हमारे मान्यवर अपने माता दीन, हम, हम हमारे उन्होंने क्या, क्या कहते हैं अपने कांशी राम जी ने भी अकेले लड़ाई शुरू करी। उसी तरह भले ही हम, हम चाहे हम मर जाएं, हमें शहादत देनी पड़े, लेकिन हम सच्चाई जरूर बोलेंगे। आज नहीं जगेंगे तो हमारे मरने के बाद सोचेंगे, जब ये गुलाम बन जाएंगे जब तो सोचेंगे कि कोई तो थे पागल दीवाने जो हमें समझा रहे थे, हम समझे नहीं। देखिए मुझे तो पता है ना, मैं तो समझा रहा हूँ, मुझे पता चल गया, मैं तो समझा रहा हूँ ना, चीख चीख करके बोल रहा हूँ, गला फाड़ के बोल रहा हूँ, इलाकों में बोल रहा हूँ, गलियों में मोहल्लों में जा करके बोल रहा हूँ, अपनी जान हथेली पे रख करके मैं बोल रहा हूँ। अगर आज नहीं जागेंगे तो कल कोई सर, मेरी तो जिम्मेदारी जब मैं मरूंगा मेरी छाती पर बोझ नहीं होगा कि कम से कम मुझे तो पता था, मैंने तो अपनी ड्यूटी पूरी की। अब वो जागे ना जागे, लेकिन मैं अपने काम से अपने कर्म से पीछे नहीं हटूंगा। जो बाबा साहब ने कुर्बानियां की, जो मान्यवर कांशी राम जी ने हमारे लिए कुर्बानियां की, हम उन कुर्बानियों को जाया नहीं जाने देंगे। जैसे उन्होंने घर घर भूखे रह के काम किया वैसे हम कर रहे हैं।
एक बात बताइए, जब स्कूलों में रामायण और ये महाभारत पढ़ाई जा सकती है तो आपके जो दलित नेता हैं वो क्यों नहीं बता रहे हैं कि बाबा साहब को पढ़ाया जाए?
जी नहीं, देखिए मैं तो कह रहा हूँ ये आप उनसे तो आवाज़ उठाओ उठाओ, लेकिन आप, मैंने तो ये भी कहा कि भैया आप एक घंटा जा करके अपनी गली बस्तियों में जाके अपना संविधान पढ़ाओ, अपना इतिहास बताओ।
स्कूलों में?
जो हमारे बड़े बड़े आईएएस हैं, प्रोफेसर हैं, वकील हैं, वैज्ञानिक हैं, बड़े बड़े सरकारी ओहदों पर हैं, वो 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 अपने अपने ये समाज को उनको लेनी पड़ेगी, पे बैक टू सोसाइटी करना पड़ेगा।
तो ये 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 जिम्मेदारी कौन लेगा, कौन लेगा?
तुम आज अगर वैज्ञानिक हो, आईएएस अफसर हो, तुम नेता हो, अभिनेता हो, तो इस भारत के संविधान की वजह से हो, नहीं तो तुम पहले का तुम भी का वो मरे हुए जानवर ढोते थे, तुम भी गंदगी मैला उठाते थे, तुम भी उनकी गुलामी करते थे। अगर आज तुम्हें अगर पेशे बदलने का मौका मिला, पढ़ने का मौका मिला, तुम्हें राजा बाबू बनने का मौका मिला, तो because of doctor Ambedkar, इस महान संविधान की वजह से तो आपको पे बैक टू सोसाइटी करनी पड़ेगी, आपको पढ़ाना पड़ेगा हमारे लोगों को। अब उनकी बस्तियों में जाके एक एक दो दो घंटे देने पड़ेंगे। पैसे मत दो, पैसे नहीं चाहिए। जो जो तुमने हासिल किया ज्ञान, वो कैसे हासिल करा, यहाँ तक कैसे पहुंचे, अपना अनुभव शेयर करो, उनको बताओ संविधान के बारे में, बाबा साहब की कुर्बानी के बारे में, उनके मिशन के बारे में।
आपको बताना पड़ेगा, हमें इनके स्कूलों की जरूरत नहीं है, हमारा एक एक आदमी अपने आप में एक स्कूल विश्वविद्यालय है। इनको बताना, खुद चल के उनके घरों में जाके हमें बताना पड़ेगा। हम लाखों की तादाद में हैं आज।
कैसे बताएंगे आपका वोट, जब आप वोट देने जाते हैं तो उसके बाद जो नेता जीत जाते हैं उसके बाद तो वो स्टूल मंत्री बन जाते हैं, जा करके BJP ज्वाइन कर लेते हैं।
हाँ तो लेकिन देखिए, दे, देखिए वो जो हम हमें
आपके नेता समाज से उठ करके आपकी बात करते ही नहीं है, वो तो स्टूल मंत्री बन जाते हैं।
हाँ हम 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 चुने हुए नेताओं की, उनके सांसदों की, विधायकों की हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि बाबा साहब ने जब पूना पैक्ट साइन किया तो उन्होंने कह दिया था इन मनुवादी पार्टियों में रह करके जो हमारे एस सी एस टी के लोग जो चुने जाएंगे, वो सांसद चुने जाएं, विधायक चुने जाएं, मंत्री बने, संतरी बने, उनका लाभ समाज को नहीं मिलेगा, एस सी एस टी के लोग वर्गों को नहीं मिलेगा। ये बाबा साहब ने कह दिया था। तो हमें उनसे बिल्कुल कोई हमें उनसे टेंशन नहीं है। वो हमें टेंशन इस बात की है कि जो हमारे लोग आई ए एस हैं, I P S हैं, सरकारी कर्मचारी हैं, जो बिजनेसमैन बड़े बड़े हो गए, करोड़ों रुपए का लोन लेकर के बिजनेसमैन बन गए, इस बाबा साहब की वजह से, उन्होंने संविधान की वजह से तरक्की की है, तो उनकी ड्यूटी है कि तुमने जा करके बताना है अपने मोहल्लों में, गलियों में, घरों में, दो को, चार को, पांच को, दस को समझाना है, बताना है। ये जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। और ये छब्बीस जनवरी को हम संविधान सुरक्षा दिवस के रूप में हम इसको मना रहे हैं और उस दिन से ऐलान करेंगे कि कोई आदमी घर में नहीं बैठेगा। हफ्ते में एक दिन दो, एक घंटा दो, दो दिन में दो, चार दिन में दो, पंद्रह दिन में दो, हर आदमी को ड्यूटी निभानी पड़ेगी, करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि तुम्हें इस महान संविधान ने आपको यहाँ पहुंचाया और हमारे उसके पीछे हमारे जो उनकी कुर्बानियां हैं, बाबा साहब की कुर्बानियां हैं, चाहे हमारे साहू जी फूले महाराज की हो, सावित्रीबाई फूले की हो, गाडगे महाराज की हो, चाहे वो हमारे पेरियार साहब की हो, जितने भी हों, लल्लन सिंह यादव यादव वगैरह, इन्होंने भी केस झेले हैं, इन्होंने भी आवाज़ उठाई है अंधविश्वास के खिलाफ, इन पाखंडवाद के खिलाफ। ये जितने भी लोगों ने मान्यवर कांशीराम जी से लेकर के जितने भी हमारे लोग हैं, उन सबकी कुर्बानियों को आपको पे बैक टू सोसाइटी करना है। आपको जय भीम मत बोलो भाई, जय भीम को घर घर ले जा करके बताओ कि उसने क्या कुर्बानी करी, इस संविधान में तुम्हारे लिए क्या लिखा है बताओ वहां जा करके। ये तुम्हारी ड्यूटी। और तुम यहाँ तक कैसे पहुंचे, तुम राजा बाबू कैसे बने, अधिकारी, अफसर, व्यवसायी कैसे बने, आपको शेयर करना पड़ेगा, रास्ता देना होगा अपने लोगों को। ये छब्बीस जनवरी दो हज़ार तेईस से ये मूवमेंट हम शुरू करने जा रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ अश-, अशोक अज्ञानी जी, जो तमाम बातों पे हम हमारे साथ चर्चा की इन्होंने, जैसे कि रामचरितमानस को लेकर के दंग मचा हुआ है लगातार, जो शिवराज चौहान है वो बोल रहे हैं कि स्कूल स्कूल में अब जो है रामचरितमानस पढ़ाया जाएगा, रामायण पढ़ाई जाएगी, महाभारत पढ़ाई जाएगी। तो तमाम जो पिछड़ा वर्ग है अगर ये वीडियो देख रहा है तो वो सोचे और समझे और जाग उठे कि अब उसे जागना पड़ेगा। तो इसी के साथ देखते रहिए JANHIT AWAZ, मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ मैं पूजा, दरियागंज, दिल्ली।